हाय फ्रेंड्स, <clears throat> आज हम बात करेंगे कैनन का जो फोटोकॉपियर machine होता है तो उसमें प्रिंटर इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे, तो उसके बारे में आज बात करेंगे, ठीक है। तो प्रिंटर इंस्टॉल करने के लिए पहले आपको देखना होगा जो आपका जो लैन केबल लगता है आ, machine में, जो कि जिसे नेटवर्क केबल बोलते हैं, तो वो कहाँ पे लगा हुआ है। आपका एक सिस्टम है, जैसा कि मेरे पास अभी एक ही सिस्टम है और एक ही प्रिंटर है, तो मैं इसके पीछे से आ, मतलब इसके you CPU से लगाया हूँ डायरेक्ट machine में, ठीक है। तो इस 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 पोजीशन में आपको क्या करना है, जैसे कि अभी मैं आपको जैसे बताया कि सिर्फ एक ही कंप्यूटर है और मेरा नेट भी मैं अपने मोबाइल से या फिर अपने जियो हॉटस्पॉट से चला रहा हूँ। तो इसका इस कंडीशन में आपको क्या करना होगा, जैसे कि एक ही सिस्टम है मेरे पास और एक ही प्रिंटर है, तो मैं machine की इस देखिए मैं इसके पीछे दिखा दे रहा हूँ, देखिए इसके पीछे मैंने लगाया हुआ है लैन केबल इस साइड में, ठीक है, और दूसरा लगाया हुआ है machine में जाके, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपको करना क्या है, और नेट भी मैं चला रहा हूँ मेरे अपने जियो सॉरी मेरे जियो हॉटस्पॉट से फिर या फिर मोबाइल से चला रहा हूँ, मेरे पास कोई स्विच या फिर आपका राउटर वाउटर नहीं है। तो उस कंडीशन में आपको सेटिंग करना है, मतलब क्या क्या सेटिंग करना है पहले सिस्टम में। तो पहले आप यहाँ पे माई कंप्यूटर पे जाएंगे, माई कंप्यूटर जाने के बाद में नीचे लोकल जो नेटवर्क पे आएंगे, राइट क्लिक करेंगे, यहाँ प्रॉपर्टी में जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ प्रॉपर्टी में जाने के बाद में यहाँ पे लोकल एरिया कनेक्शन जो हैगा, ठीक है, तो इस पे जाएंगे। तो इस पे जाने के बाद में यहाँ फिर प्रॉपर्टी में जाएंगे, तो यहाँ T C P I P four करेंगे, फिर प्रॉपर्टी में जाएंगे। तो यहाँ पे आप जब ओपन करेंगे तो इसी तरीके का होगा, ठीक है। तो इसको फिर यहाँ पर जो यूज फॉलोइंग आईपी एड्रेस लिखा है उस पर सिलेक्ट करेंगे। करने के बाद में आपको यहाँ पे एक आईपी एड्रेस डालना है, ठीक है। आईपी एड्रेस जैसे कि डालना होगा आ, आपके एरिया के हिसाब से डालना होता है, जैसे कि हाँ one ninety two dot one six eight dot one dot twenty five, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है इसमें क्या डाल रहे हैं, ठीक है। जैसे कि ये मैंने डाल दिया इस पर आईपी एड्रेस एक, ठीक है। और यही इसी सेम आईपी को, मतलब सेम आईपी आप machine में भी डालना होगा। machine में भी कैसे डालेंगे, machine में जब डालेंगे इसमें जैसे कि one ninety two one six eight one dot twenty five दिया हुआ है, सिर्फ machine में जो आईपी देंगे आप, machine में सिर्फ लास्ट वाला जो ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है तो उसी का सिर्फ दो बार दो तीन बढ़ा के और दो तीन घटा के आप दे सकते हैं, सेम ना डालें, ठीक है, अलग अलग ना डालें, सॉरी एक एक जैसा ना डालें, अलग अलग डालें। जैसे कि इसमें आप one ninety two one sixty eight dot one dot twenty five दिए हैं, तो machine में one ninety two one sixty eight one dot thirty दे सकते हैं, ट्वेंटी दे सकते हैं, ठीक है। तो machine में तो machine में भी देने का मैं बताऊंगा।
ठीक है। ये आपका हो गया। मैं जैसे कि बताया आपको, मेरे पास एक ही सिस्टम है और एक ही प्रिंटर है, तो उससे मैं कनेक्ट करके कर रहा हूँ और मैं नेट भी अलग से चला रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें मैं, मैं ये ऐसी इस तरीके का आईपी देना होगा। अगर आपके पास राउटर है, ठीक है, जैसे कि आपका राउटर है और पाँच छः सिस्टम है, और आप जैसे कि ब्रॉड बी एस एन एल का ब्रॉडबैंड और फिर एयरटेल का ब्रॉडबैंड जैसे कि लिए हुए हैं, आपके पास मान लिया आपके पास एक राउटर है, तो उस राउटर का में कैसे आप चेक करेंगे कि आईपी क्या देना है आपको, ठीक है। तो राउटर में अगर आप जा, जाएंगे तो आपको पहले आपको सेम प्रोसेस है, आपका माई कंप्यूटर पे जाएंगे। माई कंप्यूटर में जाने के बाद में यहाँ पे नेटवर्क में आएंगे, ठीक है, प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद में यहाँ लोकल एरिया कनेक्शन जो होगा उस पर क्लिक करना है, यहाँ पे डिटेल्स पे जाना है, ठीक है। डिटेल्स में जब जाएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए एक आईपी एड्रेस आपको दिखा रहा होगा one ninety two one sixty eight dot one, automatically एक आईपी एड्रेस शो करेगा, ठीक है। तो वो जो आईपी एड्रेस शो करेगा कुछ भी, मतलब आपका जैसे कि 178 लगभग कभी कभी दिखाता है 178, 20, 121 ऐसा करके भी दिखा रहा है। तो आप कुछ भी आईपी एड्रेस अगर शो करा, जैसे कि यहाँ पे शो कर रहा है अभी one ninety two, one sixty eight, one twenty, तो मैं इस आईपी एड्रेस को नोट करूँगा, ठीक है। इसी से बढ़ा के जैसे अभी one ninety two, one sixty eight, one twenty show कर रहा है कंप्यूटर पे, तो मैं मशीन पे जाके तो इसी को चेंज करूँगा, सिर्फ 20 को चेंज करके 30 करना है या फिर 25 करना है करना है। तो यहाँ पे और आपको मैनुअली पुट नहीं करना पड़ेगा आईपी एड्रेस। इस कंडीशन में आपको मैनुअली आईपी एड्रेस पुट नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट उसको आईपी एड्रेस लगाए। तो यहाँ आपको चेक कर लेने के बाद में आप क्लोज कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में आप आएंगे मशीन के पास, ठीक है, मशीन के पास आएंगे। अब देखिए मशीन के पास आ जाने के बाद में तो आपको यहाँ एडिशनल फंक्शन में जाएंगे, सिस्टम सेटिंग, उसके बाद में यहाँ नेटवर्क सेटिंग, ठीक है। यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है ना, ये जो IP address change display connection लिखा हुआ है, तो इसको कम से कम यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर ऑफ कभी-कभी रहता है, तो इसको ऑन करना होता है। ऑन करने के बाद में यहाँ नीचे टीसीपी आईपी सेटिंग आएगा, टीसीपी आईपी सेटिंग जाएंगे, फिर आईपी एड्रेस सेटिंग जाएंगे। तो यहाँ पे जो आपका वहाँ आईपी एड्रेस देख होगा तो यहाँ पे उसी को पुट करना है, सिर्फ लास्ट वाला चेंज कर देना है 2-3, ठीक है। तो करने के बाद में जैसे कि मैं डाला हूँ यहाँ one ninety two, one twenty five और सबनेट मास्क में two double five, two double five, two double five zero. Gateway आप चाहें तो अगर दे सकते हैं, नहीं तो गेटवे सिर्फ जो होगा ऊपर का दोनों सेम होगा, बाकी एक एक होगा, ठीक है, वन वन होगा। उसके बाद में कर देने के बाद में यहाँ ओके कर देंगे, मशीन को ऑफ करके ऑन कर देंगे। कर देने के बाद में उसके बाद आप आएंगे सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर आप पहले से आप नेट से यूज़ कर, डाउनलोड कर लेंगे, बहुत सा आसानी से मिल जा रहा है। मैं जैसा कि यहाँ पे एक डाउनलोड करके रखा हुआ हूँ, ठीक है। तो उसके, उसके बाद में आप आएंगे इंस्टॉल कैसे करना है, ठीक है। इंस्टॉल करने के लिए यहाँ आप स्टार्ट मेनू में क्लिक करेंगे, डिवाइस एंड प्रिंटर, आपका विंडोज सेवन टेन जो होगा उसी हिसाब से आप डाउनलोड कर लेंगे। कर देने के बाद में यहाँ पे ऐड प्रिंटर, ऐड प्रिंटर पे जाएंगे। तो ऐड प्रिंटर में जाने के बाद में यहाँ पे आएगा add local printer, sorry add वो नेटवर्क वायरलेस। अब दोनों में कोई सी में भी कर सकते हैं, लोकल प्रिंटर में भी आप कर सकते हैं, ठीक है। लोकल प्रिंटर में करने राइट क्लिक करने के बाद में फिर आपको यहाँ आएगा एग्जिस्टिंग पोर्ट, तो इसमें आपको करना है क्रिएट ए न्यू पोर्ट करना है। या लोकल पोर्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ स्टैंडर्ड TCP IP port आ गया। तो उसके बाद यहाँ नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे जो आईपी एड्रेस आपको देना है, मशीन पे जो आईपी एड्रेस आप दिए होंगे, जैसे कि मैं मशीन पे दिया हूँ one ninety two dot one six eight dot one dot twenty five, ठीक है। ये आईपी एड्रेस मैंने मशीन पे दिया, यहाँ पे मशीन का आईपी एड्रेस डालना होगा। डालने के बाद में फिर आपको नेक्स्ट करना है। अब नेक्स्ट करने के बाद में तो इस तरीके का जब आएगा, देखिए, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, सिर्फ कैनन के ऊपर क्लिक करके आपको हैप्टिक्स पर जाना है। हैप्टिक्स पे जाने के बाद में उसके बाद में यहाँ आ जाएंगे ब्राउज पे। ब्राउज में जाने के बाद में आप सॉफ्टवेयर कहाँ रखे हैं, डेस्कटॉप में रखा हूँ मैं, यहाँ डेस्कटॉप पे आया, ये आ गया आपका सॉफ्टवेयर, इस पर क्लिक करा तो आपका थर्टी टू सिक्सटी फोर है, यूके इंग्लिश डबल क्लिक। फिर आपका यहाँ चेक कर लेना है थर्टी टू और सिक्सटी फोर, मेरा थर्टी टू बिट्स है, थर्टी टू बिट्स में तो ड्राइवर में डबल क्लिक, आपका पी सी एल फाइव में डबल क्लिक, ये आपका हो गया। ये होने के बाद में आपको यहाँ करना है ओके, ठीक है। ये आप कर रहे हैं ओके करने के बाद में तो फिर यहाँ आप नीचे आएंगे, आपका जो मशीन का मॉडल होगा उसको सिलेक्ट करना है। पूरे नीचे की तरफ चलेंगे, आपके मशीन का मॉडल जैसा कि मेरे पास अभी अट्ठाईस सत्तर है, तो मैं अभी इसमें ढूंढूंगा अट्ठाईस सत्तर कहाँ है। ये देखिए आ गया आपका Canon I R बाईस सत्तर अट्ठाईस सत्तर, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट कर देने के बाद में आपको यहाँ नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद में वो यहाँ पर तक पूछ देगा टाइप है प्रिंटर, आपका प्रिंटर का नेम फिर अगर चेंज करना चाहे तो आप एडिट कर सकते हैं, वरना आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद में ये प्रिंटर आपका इंस्टॉल अप चलेगा। ये थोड़ा टाइम लेगा।
ये अब देखिए हमारा प्रिंटर इंस्टॉलेशन हो गया है। यहाँ पर लिखा है you have successfully added Canon two eight बाईस सत्तर अट्ठाईस सत्तर सेट एज डिफ़ॉल्ट प्रिंटर हो गया। अभी मुझे हमको मारना है एक टेक्स्ट पेज, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट पेज मारूंगा। जैसे ही यहाँ पर टेक्स्ट पेज मारूंगा तो यहाँ पे एक प्रोसेसिंग लाइट चलेगा, ठीक है। देखिए मशीन पे, और यहाँ पर प्रिंट निकलना चालू हो जाएगा। देखिए ये आपका प्रिंट आ गया बाहर, ओके। देखिए ये आपका प्रिंट आपका सक्सेसफुली टेस्ट। तो अब इसमें आप थोड़ा कुछ सेटिंग होता है, मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये जो दो साइड वाला एक साथ में निकल जा रहा है, तो इसको आपको करना क्या है, ठीक है। तो पहले आपका ये यहाँ पे आइकॉन आ गया, राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जाएंगे प्रिंटिंग प्रेफरेंस में। तो ज़्यादातर क्या होता है ना, ये जो फिनिशिंग में यहाँ पे आपका टू साइडेड बाय डिफ़ॉल्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसको आप सिंगल साइड कर देंगे। अगर आपको टू साइड प्रिंट चाहिए तो आप टू साइड कर सकते हैं, नहीं तो सिंगल ही आप चलाएंगे, ठीक है। तो ओके कर देंगे। तो यहाँ पे और, और बाकी कुछ इसमें सेटिंग नहीं होता है ज़्यादातर, या जो बाकी और आपको प्रिंट देना होगा तो उसी तरीके का आप सेटिंग करेंगे। तो मेरे पास अभी एक डॉक्यूमेंट है जो मैं उसको प्रिंट करना चाहता हूँ। क्या ये वर्ड पे मैंने एक बनाया हुआ है, ठीक है। तो ये एक वर्ड पे बनाया हुआ है, तो इसको मैं प्रिंट दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मशीन चेंज करना होता है, कैनन 2870 आ गया। तो करंट पेज एक ही पेज है हमारे पास और दो कॉपीज़ निकालना है, ठीक है। आपको हमको प्रिंट दे देना है, ओके। लैन केबल पे आपका बहुत फास्ट प्रिंटिंग भी होता है होगा, और दूसरे में आपको इसमें स्कैन भी होगा, और स्कैन के लिए आपको अलग से ड्राइवर डाउनलोड करना होता है तो होगा। और लैन केबल फास्ट होता है। अगर आपका मशीन यूएसबी में आप करेंगे तो इंस्टॉलेशन, तो आपका मशीन जब स्लीप मोड में होगा आप प्रिंट देंगे प्रिंट नहीं जाएगा। आप मशीन को ऑफ करके फिर से वापस से ऑन करना होता है आपको, ठीक है। ये आप, ये हमारा आपका प्रिंटर इंस्टॉलेशन आप हो गया। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर, अगर आपको जब कुछ जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है उसमें हमें पूछ सकते हैं। आपका मशीन का भी कुछ सेटिंग, कुछ प्रॉब्लम आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई सामान भी चाहिए आपको आरसी मशीन का हो या फिर कोनिका का ब्रांड न्यू मशीन का हो तो हम प्रोवाइड करते हैं। आप किसी भी जगह में हो तो आप हम पैसे कोरियर कर सकते हैं आपको, ठीक है। और आ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करें। और अगर किसी की ज़रूरत हो तो आप अगर देखें हमारा वीडियो तो पसंद आया हो तो उसको share कर सकते हैं। ठीक है, thank you.